गोड़ा के मेला मैदान में आयोजितिस चुनाभी सभा में उपस्तित मान्य प्रियंगा गांधी जी, प्रदेश कॉग्रिश प्रभारी गुलाम एहमद मीर जी, प्रदेश कॉग्रिश अध्यत राजे श्ठाकोर जी, मान्य विधायक से गोड़ा लोकसभा के प्रत्याशी प पत्रलेग जी, मान्य विधायक इर्फान अंसारी जी, मान्य विधायक दिपीका पांडे जी, मान्य पूर विधायक संजय यादव जी और मझ पर उपस्तेत इंडिया गणधन के हमारे सभी नेतागण, कारेकर्टागण, और सामने ये जन सहलाब, हमारी जनता, हमारे आप सभी को मेरी तरफ से नमश्कार है, प्रणाम है, जोहार है, असलाम वालेकुम है आपने अभी यहाँ जो यह चुनावी सबा में सबकी बाते सुनी है मैं आपको यह आश्वस्त कराना चाहती हूँ यह चुनाव जो अभी चल रहा है, मैं अपने हर मंच पे कहती हूँ कि यह चुनाव बीजेपी बनाव हमारी जन्ता का चल रहा है और हमारी यह जन्ता त्रस्थ है, और यह त्रस्थ जन्ता के जो प्रत्याशी है जो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं इंडिया गडबंधन के सिर्फ जारकन में नहीं पूरे हिंदुस्तान में आप जितने प्रत्याशी और उमीद्वार देखेंगे तो हमारी त्रस्ट जनता का प्रतिनिधित्व करते हुए हमारे इंडिया गडबंधन के सारे प्रत्याशी करना होगा कि आपकी रोज मर्रा की जीवन क्या है आपकी रोज मर्रा की तकलीफ क्या है आप अपने घर में कितना पैसा बचा के लेके जाते हैं महेंगाई दर इतनी उची है कि कि कितना भी कमा लीजिए घर में पहुंचते पहुंचते कम पढ़ जाता है एक ही घर से पुरु की मेनत के साथ काम करते हैं लेकिन जितना आपको अपने हिस्से में आना चाहिए था वो आपके जेव में नहीं आता है और ये जो चुनाव है लोगसभा का चुनाव ये पांच साल में सीर्फ एक बार आता है और हम इसे पुरे बड़ चड़ करके लोक्तंत्र के पर्व के हिसाब से मनाते हैं लेकिन पांच साल में आपके उपर क्यवीति है यह र एक इनसान हर एक परिवार आपके उपर क्या गुजरी है यह आपने सिर्फ महसूस किया है लेकिन अब यह वक्त आ चुका है कि इंडिया गड़ बंधन जिस ताकत के साथ ज़िस होसले के साथ और जिस नीतियों के साथ जिस मुद्दे के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हमें मुझे पूरा यकीन है कि हमारी जनता हमारे साथ है आज बाबा दॉक्टर भीम राव अमेडकर जी का संविधान खत्रे में हैं हमारा लोगतंत्र खत्रे में हैं और आप ने ये देखा ही हो गया लोगों की बात सुनी भी होगी बीजेपी वालों की ये तो कहते ही है कि हम आएंगे और आते ही हम संविधान बदल देंगे संविधान बदल देंगे मतलब आरक्षन खत्म कर देंगे आरक्षन खतम कर देंगे मतलब हमारे जितने भी गरीब गुरुबा आदिवासी दलित पिछड़ा और अल्पसंक्यक लोग हैं जरुवत मंद लोग हैं हमारे जितने अधिकार बाबा साहब ने हमको दिये हिंदुस्तान में ये उनको बदलने जा रहे हैं अभी ये लोग ने इलेक्शन हुआ नहीं पहले से अपना रहा पहला चरण हम एक नारा दूसरा चरण हुआ ब्यजेपी वालों का नारा बदल गया तीसरा हुआ फिर बदल गया चौथा हुआ फिर बदल गया तो सात्वा आते आते तक अब यहीँ होगा कि अब बीजेपी अब आने नहीं वाली है और इसका अंदेशा उनको पहले ही हो चुका है और यही भयावास्तिती को उन्होंने भाप लिया था इसलिए आपके प्यारे मुख्य मंत्री हेमन सोरेन जी को इन्होंने जेल में डालने का काम किया वो भी चुनाव से ठीक पहले यह वही है मंसोरेन है जिसने जब कोरणा हुआ था तो अपने मजदूर भाईयों को बाहर से लाने का काम किया था जब केंदर सरकार की जिम्मेदारी थी कि लोगडाउन से पहले उनकी जो जिम्मेदारी है लोग अपने जगह पे पहुँच जाए उनके लिए सुविधाए उप्रंतर आए लेकिन इन्होंने नहीं किया बड़ी बड़ी इमारते आप देखते हैं बड़े बड़े भवन देखते हैं कौन बनाता है इसे सुन्दर सुन्दर आपको सड़के नजर आती हैं हाईवे देखते हैं कौन बनाता है इन्हें इन्हें मजदूरों की चिंता कभी नहीं हुई है बीजेबी वाले हमेशा मज सब्सक्तूर भाईयों को बसों से ट्रेन से हवाई जाहत से जारखन लाने का काम किया है और उनको अपने परिवार से मिलाने का काम किया है आज हमारे अन्दादा हमारे किसान दिल्ली के बॉर्डर पे अपना धर्ना देने आते हैं तो ऐसा भ्यावास्तिती पैदा कर देते हैं इतने बड़े बड़े लोहे के जाल पिछा देते हैं कील लगा देते हैं, जैसे लगता है कि कोई बाहर से विदेशी हमला कर रहे हैं, ये हिंदुस्तान है, ये हिंदुस्तान है किसानों का, ये हिंदुस्तान है मजदूरों का, ये हिंदुस्तान है आदिवासियों का, ये हिंदुस्तान है पिछणों का, ये हिंदुस्तान है गर रखवाला अगर किसी को होना चाहिए था तो वह केंद्र सरकार को हो túणा चाहिए था लेकिन आज ही यह परिस्तिती आपके सामने उत्पन हो रही है वह परिस्तिती का अगर आपको लेखा जोगा मिलेग्श आप लोगों को प्रेश्ट बीजेपी वालों से पूछना चाहिए था ये बीजेपी वाले लोग 2014 में जमिन को जनादेश मिला इतने बड़े बड़े वादे करके आए कि किसानों की आई दुगनी करेंगे 15 लाख खाते पे आएंगे काला धन बाहर साएगा आपके खातों में 15 लाख आएंगे मुझे तो लगता है कि बहुत लोग के अकाउंट में पैसे आप ही गए होंगे आए आपके अकाउंट में पैसे अरे देख लीजे आ गए होंगे दस साल पुरानी बात है कुछ तो आया होगा आया है आप लोग हाँ बोल रहें कि ना बोल रहें नहीं आया है ये वही लोग हैं जो रोजगार की बात करते थे 2014 में अगर सबसे जादा वोट मिला है तो हमारे युवा वर्क ने वोट किया है और इसलिए किया था कि उनको लगा था कि हमारा भविश्य थोड़ा उजवल होगा प्रकाशिक होगा लेकिन आप देख सकते हैं 10 साल हो गए कहां गए वो बाते कहां गए वो बाते जिनके जिनका भरोसा जीत करके हमारी जनतागा भरोसा जीत करके इन्हों ने कहा था कि हम भारत को सुद्रिड करेंगे आगे बढ़ाएंगे मुझे लगता है ब्रश्चा चार की बात ये लोग करते हैं जितने बड़े बड़े ये लोग हम लोग के उपर में उंगलियां उठाते हैं जितने दागीदार नेता है सब आज बी कि जहां पे इडी वाले वही जाते हैं चंदा दे दो सबके इस ख़तम हो जाएगा हाँ आपने सही कहा वही ऐसा मशीन है जिसमें से आप पार हो जाएं सारे आपके साफ सफाई सब हो जाएंगे एक भी दाग आपको नजर नहीं आएगा और आप लोगों ने तो सुनाई होगा जितना जागा बड़ा ब्रश्चाचारी इनकी पार्टी में जाके बन जाते हैं उत्रे बड़े पदाधिकारी लेकिन ये लोग अपनी बाते अपनी उंगली हमारे उपर इंडिया गडबंदन की उपर उठाते हैं लेकिन भूल जाते हैं कि बागी की उंगलियां आपके उ लिद्वार है उनका व्यक्तित्व तो देखी लिया होगा उनके इतने बड़ बोलेपन है कि हमारे कॉंग्रेस की चाहे महीला विधायक हो दिपिका पांड़े जी हो बादल पंत्र लेग जी हो इनके उपर में भी कैसे अब शब्द बादे करते हैं और ये एक सब्धे समाज में एक सब्धे समाज में ऐसे व्यक्ति को कभी भी इतने बड़े जगा में होना नहीं चाहिए और इस बार ये चुनाब आप लोगों को करना है जो व्यक्ति एक महिला का इसत नहीं कर सकता जो व्यक्ति एक जन्द प्रतिनिवी का इसत नहीं कर सकता तो आप बताईए कि एक आम जंता को वो किस नजर से देखेगा ये आज आपको निर्दारित करना है कि इस बार का ये जो चुनाव होना है हमारे इंडिया गड़बंधन के प्रत्याशी बड़े भाई है प्रदीव भाईया जी को आपको जिताना है यहाँ एक तारिक एक जून को मद्दान होगा क्रम संख्या दो आपको भारी मतों में इनको विज्वाई बनाना है क्योंकि मैं आपको कह देना चाहती हूँ अगर आप इनको प्रदीव यादक जी को बड़े भाईया को अगर आप जिताईएगा तो आप जार्खंड के मुद्दों को जिताईएगा यह वही विधायक है जो विधान सभा में जिनकी आवाज जंतार तरीके से गूंचती है अपने जार्खंडियों की आवाज जंतार तरीके से गूंचती है तो मुझे लगता है कि अब संसत की भी बारी आ गई है और हमारे जब यह संसत बन करके जाएंगे तो जार्खंड के जो अपने मुद्दे होंगे उनको प्रखरता के साथ आगे बढ़ाएंगे और इसका आशिरवाद आप लोगों को देना है आप व आप लोगाई से आशिरवाद दीजिए विजाई भाव का आशिरवाद दीजिए यह विजाई भाव आप प्रदीद जी को करिएगा यह विजाई भाव आप हेमन जी को करिएगा यह विजाई भाव आप दिशम गुरु शीवु सोरें जी को करिएगा यह विजाई भाव इंडिया गडबंदन को करिएगा इंडिया गडबंदन की अगर सरकार बनती है दिल्ली में आपके आशिरवात से तो मुझे लगता है इंडिया गडबंदन का मतलब होता है महिलाओं के खाते में 8500 रुपया प्रतिमाह आना इंडिया गडबंदन की सरकार बनती है तो मुझे लगता है आप लोगों को यह सुनिश्चित करना है पांच किलों का जो वादा किया गया है पांच किलों का अनाथ 10 किलों होगा इंडिया गडबंधन की जीत का मतलब बनता है आदिवासी धर्म कोड की नीती को लागू करना इंडिया गडबंधन की जीत का मतलब होता है पिछ इंडिया गडबनन का मतलब होता है, हमारा ये सुन्दर हिंदुस्तान आगे बढ़ेगा, अपने सब बच्चों के आगे बढ़ा करके, उनकी सिक्षा में आगे बढ़ा करके, महिलाओं को, अपनी भागीदारी दे करके, अपने भाईयों को, युवा भाईयों को, जगह में, सही जगह में नौकरी दे करके मुझे लगता है ये वादा आपको अपने साथ करना है और आप लोग हमेशा एक नारा देते हैं आप लोग हमेशा अपने हेमन सोरें दादा के लिए एक नारा देते हैं जेल का ताला तूटेगा देते हैं न तो जो ताले की जो चावी है वो चावी है आप लोग आपका एक एक वोट चावी है क्योंकि हिंद अगर इंडिया बटमंदन की सरकार दिल्ली में चार जून के बाद आ रही है तो आपके हेमन सोरेन भी बाहर आ रहे हैं और ये निश्चित हो चुका है अगर आपको अपने अगर प्रत्यास्शी को बोट करिएगा और पृचंड मात्रा में वोट करिएगा चाहेँ कितनी कडी क्यों नहींफ करना हो आपको अब परचंड मात्रा में वोट करना है करिए अगा को मैं आपसे कुछ सवाल पूछ हूंगी आप उजवाब दिजेगा मतदान की तारीक कौन सी तारीक कौन सी तारीक कौन सी तारीक कौन सी तारीक और आपका छाप क्या है दिखाईए कौन सा छाप कौन सा छाप कौन सा छाप क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या क्रम संख्या क्राम संख्या और ये जीद सुनिश्चित करनी है आपको और इस जीद को सुनिश्चित करने के लिए आपने आज जिस जोशीले अंदाज में यहां दिया है उसी तरीके से एवियम मशीन का भी बटन दबाईएगा और हमारे इंडिया गटबंदन के प्रत्याश्वी को गोट है इतनी गर्मी में भी आए ये टेंट भी छोटा पड़ गया है बहुत लोग बाहर भी खड़े हैं वहां गाड़ी के उपर में भी खड़े हैं और अगर आप थोड़ा से देख पाएंगे तो हिंदुस्तान का जंडा भी आपको नजर आएगा पीछे मुड के देख लीज संक्याग जरूरत मंद का हिंदुस्तान है ये हिंदुस्तानी हम लोग है और मुझे लगता है आप लोगों का आशिरवाद इंडिया गडबंदन को जरूर मिलेगा मेरी तरफ से बहुत-बहुत जोहार है प्रणाम है और सलाम है